दोस्तों ये तो आप जानते होंगे कि Amazon जंगल दुनिया का सबसे खतरनाक और बहुती बड़ा जंगल है और ये बहुती बड़े शेत्र में फैला हुआ है Amazon नदी जंगल के माध्यम से होकर ही गुजरती है और Amazon Rainforest जानवरों और पौधों को संपूर्ण जीवन समर्थन करती है इस जंगल को Lungs of the Earth के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि दोस्तों वो जमीन पर कार्बन डायोकसाइड को अब्जर्व करता है और ऑक्सीजन प्रदान करता है और दोस्तों ये जंगल खतरनाक जैनवरों का भी जंगल है जी हां आपने बिल्कुल सही सना और आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको उन्हीं खतरनाक जैनवरों से रूबरू करवाने वाले हैं जिन में से कुछ दिखने में बहुत संदर भी हैं लेकिन उससे कहीं ज्यादा वो खतरनाक हैं दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे बुलेट आंट की अपने जंगलों में घरों में कई बार अपने साथ ऐसा होते हुए जरूर देखा होगा कि हमारे हाथों या पैरों पर चीटियों का जूंड हमारे किसी काम के करण चड़ जाता है और अगर वो चीटी लाल है तो फिर हमें काट लेती है लेकिन ये बुलेट आंट बहुत ही खतरनाक दिखाई देती है और अगर ये काट ले तो इंसान को किसी गोली लगने जैसा दर्द मैसूस होता है ये चीटी दुनिया के प्रांच सबसे दर्दनाक तकलीफ देने वाले जानवरों में शुमार है इल्स दोस्तों ये इल्स मचली जो के तालाब दलदल और नदी किनारे किसी भी पानी के स्रोत के आसपास अमीजन के जंगलों में मिल सकती है और ये काम कुछ ऐसे करती है कि ये हम सभी से बहुत डरती है और ये हमें टच भी नहीं करती है साथ ही हमें कभी काटती भी नहीं है और तो और इसमें जहर भी नहीं होता लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि इसको छूने वाले को तकरीबन 600 वोल्ट का जटका लगता है दोस्तों ये खतरनाक होता है ये कि अगर ये आपको टच भी कर देगा तो आपकी सीधे जान जा सकती है ग्रीन अनाकॉंडा अनाकॉंडा मूवी अगर आपने देखी है तो इस जीब को आप भली भाती जानते होंगे अब लोगों को बता दों कि ये अमीजन के जंगलों में पाए जाने वाले सिबसे खतरनाक जैनवरों में से एक है और ये जैनवर पहले अपने शिकार से लिपट जाता है फिर दम लगा कर उसकी हड़ियां तोड़ देता है और फिर सीधा वो उसको निगल जाता है पिरहना फेज दोस्तों ये अमीजन के जंगलों में पाए जाने वाला एक बहुती खतरनाक जीप पिरहना मचली है अगर आपने भी पिरहना मूवी देखी है तो आप इस मचली के बारे में तो जानते ही होंगे ये मचलीयां साफ सुतरे पानी में पाई जाने वाली बेहत खतरनाक और डरावनी मचलीयां होती है और इनका जुंड केसी भी जानवर को आसानी से खा लेता है फिर चाहे वो कोई मगरमच हो या फिर कोई शेर ही क्यों ना हो और ये अपने शेकार को पानी के अंदर भी खीच सकती है और फिर जो होता है वो बहुत ही दर्दनाक होता है और ये मचलीयां अपने पैने और नुकीले दांतों से उस जानवर या इनसान का पूरा मांस खा जाती है और अंत में जो बचता है वो सिर्फ कंकाल होता है तो दोस्तों इन जानवरों में से आपको कौन सा जानवर सबसे ज्यादा खतरनाक लगा हमें कॉमें सेक्षन में कॉमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिले सबसे पहले तन्यवाद